तो चलिए हम बनाना शुरू करते हैं छोले चना बनाने के लिए हमने पहले अठाई शुब्राम छोले को पूरी राग दिंग आगे रखा था चना अपना खुल गया है हमने इसे द्भू के एक बॉल में निकाल लिया है अब आड़ा दूसरा एश्टेप है कि हम एक कपड़ा लेंगे एक कपड़ा कॉटेन का होना चाहिए उसमें हम डालेंगे एक बड़ा चमच चाय पत्ती आपकी रेगुलर जो चाय पत्ती यूज़ करते हैं वही होनी चाहिए कोई भी कमपनी का चाय हो उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है पर इसमें खासियत यही है कि जब हम एक चाय पत्ती को इस कपड़े में गठर लगाएं तो बड़ा ही शौधानी से लगाना होता है अगर ये पोटली चने में खुल गई तो रेस्पी अपना पुरा खड़ा जना पारी है इसमें हम डालेंगे अपना छोले चना हमाता में गिंगा लिया था अब हम इसमें डालेंगे प्रियाक्त मात्रा में पानी यानि की अपने चना जो है पूरfa बीं जाना जाइए फानी की कमी नहीं होनी च corruption जाइए तब ये अच्य से ववाइल होगा अब हमए इस चने में डाल देंगे ये चाई की पोटली जो हमने बना के रखी थी तो हम अच्छे से इसे बीच में रख देंगे इसमें चाड तीज पत्ति थोड़ा सा हम डाल चिनी ऐश्टिक डालेंगे यानि कि बड़ा हो तो दो टुटा डालिए छोटा हो तो तीन कर दिजिये दो बड़ी वाले इलाइसी डालेंगे 8 से 10 हम लॉंग डालेंगे साथ में हम इसमें एक चमच नमक डालेंगे नमक को हम डालके एक चमच से साड़े इल्गिदियंस को ऐसे घुमा लेंगे घुमाने का मतलब की सब अंदर तक अच्छे से ये डूप जाएगा अब हम ढगकन को लगा के और इसे 6 से 7 भीसी तक वायर करेंगे तो पहला भीसी अपना जो है वो तेज फ्लेम पे होना चाहिए और बागी का हम 4 पांच जीज जो है मीडियम फ्लेम पे करेंगे तो हमने कूपर का ढगकन लगा दिया गैस को on कर लिया है, और इसे हम पेज फ्लेम पे एक सीटी आने तक रखेंगे, फिर हम फ्लेम को medium कर देंगे. हमने छोले में एक सित्टी पेज फ्लेंपे और पांच सित्टी मेडियम फ्लेंपे बढ़वा लिया है गैस को हम आउट कर ले रहे हैं और चलते हैं मचाला की तयारी करने तब तक गैस अपना देशर पूकर से निकल चुका रहेगा गैस पे हमने एक कड़ाही रख लिया है कड़ाही में हम इसमें एक बड़ा तम्मच तेल डालेंगे तो यहां पे हम सर्चो का तेल यूज करेंगे क्योंकि सर्चों के तेल की सब्जी बहुत ही तेश्टी रखती है या दोज हो राजमा हो या दम हो तो सबसे पहले हम तेल को अच्छे से गरम करेंगे जिसका एक श्ट्रॉंक फेवर है वो निकल जाएगा फिर हम इसमें तरखा डालेंगे तेल गरम हो चुका है हमें फ्लेम को श्रो कर लेना है और इसमें दाला है हमें एक बड़ा चमज जीरा को वहमें अच्छे से चुटकने देना है जीरा अपना अच्छे से भून चुका है पेल में अब इस पेल पर हम डालेंगे दो बड़ा प्याद इसे हमने बाड़िक बाड़िक काट लिया है इसे हम पेल में तोल देंगे और इसे हम मेडियम सेंपे डाउन होनी तंखुनेंगे जान है साड़े प्रोसेस हम मेडियम सेंपे करेंगे नहीं तो प्याद जल्दी जल जाएगा पर गलेगा नहीं जैसे हमें गल्ला हुआ चाहिए तो हम यह साड़े प्रोसेस मेडियम सेंपे नहीं करना है अब बेख सकते हैं हलका सा प्याद अपना सौफ हो चुगा है इस इस पे हम डालेंगे एक बड़ा चमच अगर लेक्सुत का पेश्ट जिसे हमें दरदरा फूप रखा है और इसे भी प्याद के साथ हम 2-3 मिनियर तक लेलियम सेंपे भूंएंगे भी बीज़को लेक्सुन आप सब्सक्राइब करें अब देख सकते हैं लेक्सुन अध्रग त्याद अच्छी सेंपर चुखा है इस इस इश्टेच पे एक डालेंगे टेमाटर तो यहां पे हमने दो बड़े टेमाटर को ग्रेटर्ट से ग्रेट कर लिया है आप चाहें तो मिकसर में ख्योडी भी बना के जाल सकते हैं लेकिन एश्टेप करने से बैसलर हो ही आसानी से घर के और-टरा की वेसली टआ पर सकते हैं तो मैं अक्सर ग्रेड करती ही भिंषाती हीं नमक दालने के बाद हम 4-3 मिनट तक अठ्छे ची टामाटर को भूंगेंगे अभी हम फ्लेंट को थोड़ा तील कर ले रहे हैं हम ये टामाटर को 2 मिनट तक ही या है यहां पर हम मसाला एड करेंगे तो सब्सक्री पहले हम डालेंगे इसमें 2 चमज भनिया पौडर एक चमल सों खलडी पौडर डालेंगे और याहां पर हम 3 चमल लाँ नीट को रौडर डालेंगे जोगी फोड़ा सा त्युस्ती बनाना हो हो तो शिखा बनाना जरूरी होता है और ये निस शिखा वाला तब नहीं है यह और आने पीश करते हैं जब मसला मीच किये तो किकना बढ़्याद क सब्सक्राइब और शब्सक्राइब दालेंगे इसमें छुले मसाला यहां पर हम यह दो चमत नाम गजए बढ़ देगे अच्छे सेग्स करेंगे मसाला ढालने के बाद हम 3-4 मिन तक अठ्छे से मसाला को भूणेंगे यानि की कळाई अपनी तेफ्ट पोचके तब तक मसाला को अच्छे से भूणेंगे जरूरत पड़ा तो हम एक आज सम्मझ पानी के छीटें माल लेंगे लेकिन मशाला अच्छे से भूनना जरूरी होता है मशाला को हमें अच्छे से भून लिया है अब चलिए अपना हम चना चेक कर लेते हैं जिसे हमने वायल करके प्रेसर उफर में रखा है तो हम उफर का ठतन हो लेंगे आप देख सकते हैं अपना चना फूर्ट के कितना अच्छा हो गया है अब हम ये सामज की मदद से साई की जो पोटली डाली थी उसे भीरे से निकाल लेना है और साइड में रख देना है अब हम एक चना आपको दिखा रहे हैं चना कैसे गला है आपका तो ध्यान से देखिए दबाते हैं तो ये अच्छे से पेस हो जा रहा है ऐसे ही हमें चना चाहिए गला हुआ अब हम इस चने को सीधा लेशनेंगे कडाही में जहां हमने मशाला त्यार किया है चना को पानी के साथ में छोड़ देंगे हमें ये चाय वाली पानी फीतनी में है इसी से तो स्वाथ बढ़ता है और कलर भी आता है साड़े चने हम ताल देंगे चना को हम मसाले के साथ अच्छे से मिक्स करेंगे आप देख सकते हैं हमें शोले को अच्छे से मसाले के साथ मिक्स कर लिया हैं अभी भी अपनी ये ग्रेवी जो है गार ही लग रही है तो इसमें हम एक ग्लाश पानी डाल देंगे अगर आपके छोले में ज्यादा पानी हों तो पानी उपर से मद डालिए आप ग्रेवी का ठीकनेस चेक कर के तो ही पानी डालिएगा तो आप देख सकते हैं अभी अपनी शोले जनाना गाड़ी है नपतली है हमें ऐसे ही कंसिस्टेंजी के छोले बनानी होती है अब हम क्या कर तक पढ़ने लेंगे, हमने पासवी नर तक छोले को मचाले में पका लिया है, आप देख सकते हैं, इसका कलर, इसकी खितनेस देखिए, इतना परफिक अपने तैयार हुआ है, हम फ्रेंग को आफ कर लेंगे, और इसमें डालेंगे हम फिर शाड़ा, फ्रेस धनियां पता, तो धनियां पताय डालने से, आप देख सकते हैं, चना अपना कितना बढ़ियां बनके दयार हुआ है, अब हम इसे थोड़ा सा ठंड़ा होने देंगे, इससे क्या होता है, इसकी ठिकनेस और बढ़ जाती है, फिर हम इसकी प्लेटिंग करके आपको दिखाते हैं, चलिए हम सब करेंग बॉल में ट्रास्पर करेंगे, अब देख सकते हैं, ग्रेजी की ठीकनेस देखिए, सबजी का कलर देखिए, आप समझ सकते हैं, इसे भटूरे के साथ, पूरी पराठे के साथ खाने में कितना टेश्टी लगेगा, तो फ्रेंड्स आपने देख लिया, छोले बनाना इतना आसान है, इसे आप पूरी पराठे भटूरे के साथ खाएं, बहुत ही टेश्टी लगता है, और मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, सेयर कीजिए, कॉमेंट करना मत बाएं।